Guys rope hero vice town का ईद मुबारक वाला अपडेट आ चुका है, जिसमें बहुत सारी न्यू कार आई है। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग एकदम अच्छे होंगे और मैं भी एकदम मस्त हूँ। तो देखो गाइज, rope hero vice town का न्यू अपडेट आ चुका है ईद मुबारक वाला। बट यहाँ पर ये न्यू अपडेट में पता नहीं कौन बंदा आ चुका है। देख रहे हो, इसकी शकल भी नहीं दिख रही और इसने इतने बड़े बड़े गैस सिलेंडर पहने हुए हैं। और यार इससे नाम पूछ रहा हूँ लेकिन ये नाम भी नहीं बता रहा। अरे भाई नाम तो बता दे यार, कहाँ से आया है तू?
मैं एक रोबोटिक पुलिस हूँ और मुझे यहाँ पर GTA 5 game से भेजा गया है क्योंकि यहाँ पर आज ईद होने वाली है और ईद के दिन यहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ रहेगी, तो इसलिए मुझे यहाँ पर देखभाल के लिए भेजा गया है rope hero vice town की।
अच्छा तो गाइज ये हमारे rope hero vice town की देखभाल करने के लिए आया है। और ये बंदा कौन है यार जो मेरी बाइक के पास खड़ा है?
हेलो बट्टू, अरे जल्दी से पुलिस स्टेशन के पीछे आ जा, यहाँ एक निंजा ZX-10R खड़ी है, जल्दी आ, दोनों साथ में मिलकर चुरा लेंगे।
अरे यार ये तो गाइस कोई चोर है जो कि गाइस मेरी निंजा ZX-10R को चुराने की बातें कर रहा था। बट अब मुझे पता चल गया ना, इसकी बैंड बजाता हूँ तेरी ऐसी दी तैसी। भाई मेरी बाइक चुराने की बातें कर रहा है, पता भी है कितनी महंगी बाइक है, इसमें ना तेरा घर चले जाएगा। मन तो कर रहा है गाइस कि इसको जान से मार दूं, लेकिन अगर मैंने इसको जान से मार दिया ना तो पुलिस वाले मेरे को पकड़ के ना जेल में डाल देंगे। इसीलिए ना गाइस बस मैंने इसको जितना मारना था मार दिया, अभी इसको छोड़ देता हूँ और चलता हूँ आप लोगों को rope hero vice town के न्यू अपडेट की कुछ जानकारी देने के लिए। बट ये क्या यार, हमारा तो यहाँ पर एक्सीडेंट हो गया। ओह नो नो नो, ये क्या हो गया यार भाई साहब, रोप हीरो का पिछवाड़ा ना भाई जमीन पे घिस चुका है, जिस वजह से उसको बहुत ज्यादा जलन हो रही है, लेकिन पुलिस वाले उसको फिर भी मार रहे हैं। तो छोड़ो यार, देखो यहाँ लगा हुआ है रमजान मुबारक का एक बोर्ड, जो कि गाइज अभी rope hero vice town के अंदर भी रमजान चल रहे थे। बट यार यहाँ पे ना आज रमजान का लास्ट दिन है और कल को यहाँ ईद होने वाली है। एंड सामने मुझे कुछ लोग दिख रहे हैं जो कि गाइज मिलिट्री वालों को मार रहे हैं। इसका मतलब तो देखो गाइज यार ये लोग ना टेररिस्ट है, तभी तो ये मिलिट्री वालों को मार रहा है। तुम्हारी ऐसी दी तैसी। देखा गाइज मैंने अपने मिलिट्री वालों को बचा लिया, बट ये क्या, ये तो मेरे को मारने लग गए यार उल्टा। और यार मिलिट्री वालों के साथ ये टेररिस्ट भी मेरे को मारा, तेरी ऐसी तैसी। मिलिट्री वालों को तो मैं बाद में समझा दूंगा, लेकिन ये भाई मेरे को क्यों मार रहा था, इसीलिए गाइज मैंने इसकी बैंड बजा दी। और अभी मैं देखो सामने लेकर चलता हूँ और यहाँ लगे हुए हैं गाइज कुछ अमेजिंग बोर्ड जो कि देखने में काफी मस्त लगते हैं। और यार अगर आप लोगों को भी ये ईद मुबारक वाला अपडेट चाहिए ना तो आप लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो करके ना वहां पे मैसेज कर दो, मैं आप लोगों को डायरेक्ट गेम सेंड कर दूंगा, आप लोग इसको खेल सकोगे बड़े ही आसानी से। तो चलो गाइज अभी मैं आप लोगों को और भी कुछ चीजें दिखाना चाहता हूँ, लेकिन मेरे पीछे पुलिस वाले आ रहे हैं तो यार मेरे को कुछ करना पड़ेगा, इनकी बैंड बजाता हूँ पहले। और यार गाइज अभी अभी मुझे वो न्यू कार दिख चुकी है जो कि rope hero vice town के न्यू अपडेट में ऐड हुई है। तो चलो गाइज मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ वो न्यू कार कैसी दिखती है। देखो गाइज सामने एक ऑरेंज कलर की कार दिख रही होगी जो कि अभी अभी न्यू अपडेट गेम के अंदर आई है। चलो यार जल्दी से ना अब तुम कार से उतर जाओ, क्योंकि मुझे ना ये वाली कार बहुत ज्यादा पसंद है, इसीलिए गाइज मैंने इन लोगों से ये कार छीन ली है। और चलाने में तो काफी मस्त चलती है ये वाली कार यार, मतलब देखने में इसका जो कलर है ना वो भी एकदम बढ़िया लग रहा है। अभी ना गाइज हम लोग जा रहे हैं टिप्सन के घर पे, क्योंकि गाइज टिप्सन के पास मुझे जाकर देखना है न्यू अपडेट के अंदर उसके पास कोई नए कपड़े आ गए हैं या फिर नहीं। अगर उसके पास नए कपड़े नहीं होंगे ना तो आज हम लोग उसको नए कपड़े ला कर देंगे। और गाइज हम लोग ना साथ में आज बढ़िया करके ईद मनाने वाले हैं। तो देखो गाइज ये रहा टिप्सन, बट ये क्या है, टिप्सन खड़ा है या चिंपैंजी है कोई?
rope hero बेटे कोई बात ना, मेरी मजाक बना रही है ना तू, देख ना तेरे से भी एक दिन ये वाला कॉस्ट्यूम छिन जाएगा और फिर तू भी मेरी तरह नंगा पुंगा हो जाएगा।
अबे नहीं यार टिप्सन, तू गलत समझ रहा है यार, तू तो मेरा दोस्त है मेरे भाई, लेकिन तेरे कपड़े कहाँ हैं यार? तू यहाँ पे चड्डी पहन के खड़ा है, अभी तो इतनी ज़्यादा गर्मी भी नहीं हुई है।
अबे यार rope hero न्यू अपडेट तो आ गया इस गेम का, लेकिन यार मेरे पास उन्होंने वही पुराने वाले कपड़े दिए थे तो मैंने उनके कपड़े उन्हीं को दे दिए। भैया मैं ना पहनने का वे वाले पुराने सड़े हुए कपड़े।
टिप्सन यार तूने ये बढ़िया किया यार, क्योंकि यार अगर तू वो पुराने कपड़े पहन लेता ना फिर वो लोग तेरे लिए न्यू कपड़े कभी भी नहीं देते। अच्छा किया तूने वो पुराने कपड़े उन्हीं के मुंह पे फेंक के मार दिए। अब ना देखना न्यू अपडेट में वो तुझे कुछ ना कुछ नए कपड़े लाकर ज़रूर देंगे।
अबे rope hero यार न्यू अपडेट तो पता ना अब कितने दिन बाद आएगा, लेकिन मैं ऐसे ही खड़ा रहूंगा क्या? एक काम कर, मेरे लिए नए कपड़े लेकर आ यार, मुझे भी तो ईद पे घूमने के लिए जाना।
हाँ हाँ टिप्सन भाई, मैं तेरे लिए न्यू कपड़े लेने जा रहा हूँ, लेकिन ये तो बता तू क्या पहनेगा इस वाली ईद पर? कुर्ता पजामा पहनेगा या फिर जीन्स और टी शर्ट या पैंट वगैरह कुछ?
अबे यार छोटे यार पैंट टी शर्ट तो मैं पहने ही रहता हूँ, एक काम कर मेरे लिए कुर्ता पजामा लेके आइए।
ओके टिप्सन बॉस, तो चलो गाइज मैं जा ही रहा था तभी मुझे यहाँ पर एक और न्यू कार मिल जाती है जो कि अभी अभी ईद मुबारक वाले अपडेट के अंदर आई है। देखो गाइज ये येलो कलर में है एंड देखने में काफ़ी मस्त लग रही है। तो चलो इस वाली कार को ही चला के देखते हैं ये वाली कार कैसे चलती है। लेकिन यार गाइज आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट थी, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि आपको तो पता ही है हमारे चैनल पर ऐसे ही मजेदार गेम प्ले वीडियोस आती है। देखो गाइज ये जो कार न्यू अपडेट में ऐड हुई है ना, ये कार देखने में काफी मस्त है और चलाने में भी काफी अच्छी है, लेकिन इन कार की ना गाइज स्पीड बहुत ज्यादा स्लो है और सभी कार जो है ना वो बहुत ज्यादा स्पीड से चलती है, लेकिन ये जो न्यू कार आई है ना इनकी बहुत ही ज़्यादा स्लो स्पीड है यार, मतलब चलाते हुए भी ऐसा लग रहा है कि साइकिल चला रहा हूँ मैं। देखो गाइस सामने ना एक शोरूम है, तो फटाफट से हम लोग इस कार को यहीं पे पार्क करते हैं और शोरूम के अंदर जाकर ना टिप्सन के लिए कुछ न्यू ड्रेसेस लेकर आते हैं। जैसे कि गाइस टिप्सन ने आपको बता ही दिया होगा कि टिप्सन ना इस बार ईद पे पहनने वाला है कुर्ता पजामा। तो फटाफट से गाइस हम लोग शॉप के अंदर चलते हैं और गाइस यहाँ पे तो मेरे को कहीं पे दिख नहीं रहा कुछ अच्छा सा, बट सामने काफ़ी सारे और भी कपड़े रखे हैं, कुर्ता पजामा है, शेरवानी है। तो चलो गाइज आगे जाके देख लेता हूँ, कुछ ढंग के कपड़े दिख जाए तो मज़ा आ जाएगा। और फाइनली गाइज मुझे यहाँ पर कुर्ता पजामा पसंद आ गया, तो मैं ये वाले पैक करा के ना भाई टिप्सन के पास पार्सल करा देता हूँ यहाँ से। अभी गाइज हम लोगों ने टिप्सन के लिए अच्छे से शॉपिंग कर ली है एंड वो सभी कपड़े ना टिप्सन के घर पे पार्सल हो जाएंगे। मैंने यहाँ के शॉपकीपर से बात कर ली है। तो चलो गाइज अब टाइम आ चुका है आप लोगों को पूरे rope hero vice town की शेयर कराने का, क्योंकि गाइज आप ना भाई अभी तक नहीं देखे होंगे rope hero vice town को बहुत ही अच्छे से सजाया जा रहा है ईद वाले अपडेट में। चलो यार आप लोगों को भी दिखा देता हूँ कि rope hero vice town के अंदर क्या क्या सजावट हो रही है। तो एक काम करता हूँ गाइज, ये जो कार है ना गाइज, मुझे लगता है कि इस कार से मैं बहुत ज़्यादा लेट हो जाऊंगा आप लोगों को ऐसे दिखाऊंगा तो, क्योंकि गाइज ये जो कार है बहुत ज़्यादा स्लो चल रही है।
जिस वजह से rope hero vice town में घूमते घूमते ना गाइज हमें तीन चार दिन लग जाएंगे। तो मैं एक काम करता हूँ, इस कार को ना कहीं अच्छी सी जगह पार्क कर देता हूँ और फिर आप लोगों को ना जल्दी से जाके दिखा देता हूँ। एक काम करता हूँ, इस कार को यहीं छोड़ देते हैं। अभी ना गाइज हम लोग रोप हीरो की पावर का यूज़ करने वाले हैं। जो रोप हीरो के पास रोप है ना, उससे हम लोग कहीं भी जा सकते हैं एकदम फटाफट। तो चलो गाइज फटाफट से मैं यहाँ पर रोप लगा लेता हूँ और चलते हैं गाइज आप लोगों को दिखाने के लिए कि आखिर यार कौन कौन सी बिल्डिंगें सज चुकी है अपने rope hero vice town की। तो चलो यार मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ अब कुछ सजी हुई बिल्डिंग्स, जो कि देखो आप लोगों को दिख रही होगी। नीचे यहाँ पर कुछ पोस्टर्स लगे हुए हैं एंड यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेंगे गाइस काफी अमेजिंग अमेजिंग पिक्चर्स। देख रही हो यार, यहाँ पर हिंदू मुस्लिम सब लोग एक साथ में ना भाई ईद मना रहे हैं एंड यहाँ पर बोर्ड लगे हुए हैं। देख रहे हो गाइज ये दोनों दोस्त हैं, एक हिंदू है एक मुस्लिम है और काफी अच्छा फोटो लग रहा है इनका। और यार गाइज आज किन किन लोगों ने रोजा रखा हुआ है मेरे को बताओ यार जल्दी से कमेंट बॉक्स में। वैसे देखो रोप हीरो का तो रोजा है आज। देखो आज ना रमजान का लास्ट दिन है और यार rope hero vice town game के अंदर आज बहुत सारे लोग अपने घरों को सजाएंगे। पहले आप लोगों ने देखा होगा गाइज दिवाली पे भी काफी अच्छे से ना यार सभी लोगों ने अपने अपने घर को सजाया था एंड आज है ईद, तो ईद के दिन भी rope hero vice town को पूरी तरह से सजाया जाएगा। जैसे कि आप लोग पीछे देख ही सकते हो कितने अच्छे अच्छे पोस्टर्स लगाए गए हैं। तो चलो यार अभी ना हम लोग जाके देखते हैं कि यार rope hero vice town के लोग क्या कर रहे हैं। और यहाँ पर ये दो बंदे देखो यार आपस में बात कर रहे हैं और एक बंदा फोन पे बात कर रहा है।
ओए कित्थे पाजी, ईद मुबारक। ओए पाजी आज पार्टी होने वाली है।
देखा यार गाइस सब लोग अपने दोस्तों को फोन करके ईद मुबारक बोल रहे हैं। और तो और गाइस यहाँ पे ना गाइस सारे के सारे लोग फोन पे ही लगे हुए हैं। देखो ये लड़की भी वीडियो कॉल पे बात कर रही है।
हेलो, ईद मुबारक। अरे आज तो पार्टी होने वाली है सिनेमा हॉल में, सब वहीं पे मिलते हैं, ठीक है।
देखा यार गाइज आज ना सारे के सारे जितने भी पुराने पुराने दोस्त हैं, नए दोस्त हैं, सब लोग ना ये एक साथ ना आज पार्टी करने वाले हैं सिनेमा हॉल में। और ये देखो गाइज ये भी फ़ोन पे बात कर रही है अपने दोस्तों से, सबके सब फ़ोन पे बात कर रहे हैं, सब एक दूसरे को ईद मुबारक बोल रहे हैं। और यार शाम को ना आज पार्टी भी होने वाली है। तो फिलहाल मैं जा रहा हूँ अभी दोबारा से टिप्सन के पास एंड मुझे यहाँ पर एक कार मिल चुकी है गाइज जो कि देखने में काफ़ी मस्त है। तो पहले हम लोग चलते हैं गाइज सिनेमा हॉल के अंदर, क्योंकि वहाँ पे पार्टी होने वाली है। तो जल्दी से हम लोग पार्टी देख के आते हैं भाई क्या क्या इंतजाम हो चुका है। और यार अगर वहाँ पे किसी चीज़ की कमी होगी ना तो गाइज वो कमी हम लोग वहाँ पे पूरी कर देंगे। तो चलो यार जल्दी से जाके देख लेता हूँ कि यहाँ पर आखिर कैसी डेकोरेशन हो रखी है। देखो सामने यहाँ पे वॉचमैन खड़ा है, बट वॉचमैन से हम लोग कुछ नहीं पूछेंगे, सीधा हम लोग आ चुके हैं यहाँ सिनेमा हॉल के अंदर। एंड यहाँ की डेकोरेशन देखो गाइज, भाई साहब ऊपर भी कलर हो रखा है अच्छा वाला, और नीचे भी गाइज देखो मतलब एक अच्छे लुक में सजाया गया है यार आज इस सिनेमा हॉल को। तो यार आज की वीडियो का ना लाइक है मैं गाइज एक हज़ार लाइक, हाँ गाइज यार एक हज़ार लाइक कराओ इस वीडियो पे फटाफट से, चाहे चार दिन में कराओ चाहे पाँच दिन में, लेकिन एक हज़ार लाइक हो जाने चाहिए, क्योंकि यार इतनी अच्छी अच्छी डेकोरेशन हो गई है यार अपने rope hero vice town game के अंदर। अभी फिलहाल हम लोग आ चुके हैं कैसीनो के पास, क्योंकि अब हम लोग कैसीनो के अंदर जाने वाले हैं और देखेंगे गाइस कैसीनो के अंदर क्या क्या चीज़ें न्यू आई है। बट यहाँ पे तो यार वॉचमैन भी नहीं है, क्योंकि गाइज ईद है ना यार, तो ईद के दिन सभी लोग यार छुट्टी पे है शायद से।
और यहाँ पे यार देखो रिसेप्शन पे भी कोई नहीं है, यहाँ पे वो लड़की रहती थी बट वो भी नहीं है आज, क्योंकि गाइज़ वो सब भी ना यार ईद की तैयारियाँ कर रहे हैं। और देखो पूरा का पूरा कैसीनो खाली है, बट यहाँ पे थोड़े बहुत ही वर्कर है। और यार आधे वर्कर तो घर पे छुट्टी लेकर गए हुए हैं, क्योंकि उन लोगों को भी यार ईद बनानी थी, तो तैयारियाँ चल रही है उन सभी लोगों की। एंड यहाँ पे कोई भी नहीं दिखाई दे रहा मुझे कैसीनो में, बहुत ज़्यादा कम लोग हैं आज तो यार। शायद से यार कहीं डांस बार की तरफ तो नहीं गए, क्योंकि आज ना गाइस सब लोग डांस कर रहे होंगे ईद की खुशी में। बट आज तो यार पार्टी होने वाली थी सिनेमा हॉल के घर में, इसीलिए शायद यार यहाँ पे कोई नहीं है गाइस। सिनेमा हॉल में आज पार्टी होने वाली है, तो यहाँ पर दो चार ही लोग डांस कर रहे हैं, देख रहे हो कितने मज़े से नाच रहे हैं ये लोग। तो एक काम करता हूँ गाइस, मैं भी यार थोड़ा सा डांस कर लेता हूँ जब यहाँ पे आया ही हूँ। और यार यहाँ पे मैंने भी दो चार ठुमके लगा दिए, लेकिन मुझे बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया, क्योंकि टिप्सन के साथ नागिन डांस करने में मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, इसीलिए यार यहाँ पे मुझे अकेले डांस करने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। तो मैं अभी टिप्सन के पास जाता हूँ गाइज, और टिप्सन से जाके ना गाइज टिप्सन के पहले पूछूंगा कपड़े उसने पहने या फिर नहीं। अगर उसने कपड़े नहीं पहने होंगे ना तो यार पहले उसको हम लोग नए कपड़े पहनाएंगे और उसके बाद हम लोग जाएंगे पार्टी करने के लिए और साथ में ही डांस करेंगे। तो चलो यार गाइज इस कार को हम थोड़ा और स्पीड से भगाते हैं। और यार कार तो काफ़ी अच्छी स्पीड से भागती है ये वाली। भाई साहब मैंने इस पर सिर्फ तीन ही गियर लगाए हैं एंड ये कार तो गाइज काफ़ी बढ़िया चल रही है यार। तो चलो गाइज सामने देखो टिप्सन का घर है, फटाफट से हम लोग टिप्सन के सामने अपनी कार को पार्क कर देते हैं यहीं पे। लेकिन ये क्या यार टिप्सन ने अभी तक नए कपड़े नहीं पहने यार, ये यहीं पे अभी तक चड्डी पहन के खड़ा है। बताओ यार गाइज, अबे टिप्सन यार तेरे पास कपड़े तो आ गए, पहने क्यों नहीं तूने अभी तक?
अबे यार छोटे तूने इतनी सारी रील्स भेज दी मेरे पास यार, इन्हीं को देख रहा हूँ, दो घंटे से देख रहा हूँ, अभी तक पूरी रील्स देखी नहीं गई यार। इतनी सारी रील्स क्यों भेजता है तू मेरे पास यार? बता, मेरा सारा का सारा डाटा भी खत्म हो गया।
अबे तो टिप्सन अभी क्यों देख रहा था रील्स? अभी तो तुझे कपड़े पहन के मेरे साथ घूमने चलना है ना, फटाफट से कपड़े पहन ले यार।
अबे यार छोटे तू इतनी रील्स भेज दे, मैं अपना काम वाम सब भूल जाता हूँ, कपड़े तो दूर की बात है, मैं भूल ही गया था कि मेरे पास कपड़े आ चुके हैं। चल ठीक है यार, जल्दी से मैं कपड़े पहन लेता हूँ। और ये क्या यार व्हाट्सएप पे कौन सी न्यूज़ आई है आज?
अरे यार टिप्सन फिर से फ़ोन चलाने लग गया तू। यार भाई पहले कपड़े पहन ले, सब लोग तुझे देख देख के हंस रहे हैं, कोई तुझे चिंपैंजी बोल रहा है, कोई तुझे काला मकड़ा बोल रहा है।
अबे हाँ हाँ छोटे यार पहनता हूँ यार, तू गुस्सा मत करा कर मेरे ऊपर।
अभी ना यार टिप्सन कपड़े चेंज कर रहा है तो आप लोगों के शाउट आउट दे देता हूँ। महीन, साहिद, यूसुफ भाई, तनीश, अशनूर, हर्षल, शाद, मजहर, नितेश, असद, हैदर अली। और गाइज जिसके भी शाउट आउट बाकी है तो नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएंगे। आप लोगों को एक काम करना पड़ेगा, हमारी दस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना है और उन वीडियो के नीचे अपना नाम लिख के कमेंट करना है, जिससे कि गाइज नेक्स्ट वीडियो में सबसे पहले आप लोगों को शाउट आउट मिल जाएगा। फिर मिलता हूँ एक वीडियो के साथ, बाय बाय।